हेलो फ्रेंड्स, मैं तारा अपने चैनल सीखो ज़िंदगी से। फ्रेंड्स, आइए आज हम ये डिज़ाइन सीखते हैं। ये क्रोशिए का अपना डिज़ाइन है और बहुत ही इजी बनने वाला डिज़ाइन है और बिगनर भी इसको आराम से बना सकते हैं। तो ऐसे करके ये डिज़ाइन दिखाई देगा। ये देखिए, ऐसे लुक में आएगा ये और बहुत ही सुंदर बनने वाला और आसान बनने वाला डिज़ाइन है। दो कलर में मैंने बनाया हुआ है, तो दो कलर का डिज़ाइन है। आप इसको बच्चे के प्रोजेक्ट में किसी में भी चीज़ में डाल सकते हैं। तो आइए बनाते हैं। आगे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बता रखा कि आपको कितने कितने चैन के अंदर इसको मल्टीप्लाई करके डालना है किसी भी प्रोजेक्ट में। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हमने दो कलर ले लेने हैं जिससे भी आपने ये डिज़ाइन बनाना है, या आप जैकेट बना रहे हो या किसी में भी ये अप्लाई कर रहे हो तो दो कलर ले लीजिए। तो सबसे पहले आपने जो भी कलर लगाना वो लगाइए और गांठ लगाएंगे। और यहाँ पे हमने अपना डिज़ाइन थर्टी वन चैन में बनाना है, तो हमें थर्टी चैन लेनी पड़ेगी। यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच तीस, तीस चैन हो गई। और यहाँ पे अंगूठा रख लेंगे, तीन की चैन बनाएंगे और इस तीसवीं के ऊपर डबल क्रोशिया करेंगे। तो इकतीस हमारे डबल क्रोशिया हो जाएंगे। ये तीन की चैन ले ली हमने और इसको हम ऐसे डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे पूरे चैन में, एक एक में। तो ये हमारे डबल क्रोशिए पूरे इकतीस हो गए। अब हमने तीन की चैन बनानी है और इस तरह पलट लेंगे। और यहाँ पे देखिए दूसरे वाली चैन में डबल क्रोशिया बनाना है। एक एक हमारी चैन वाली होगी, दो गए, तीन और चार, चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। और आगे जाके हमने एक दो तीन चार पाँच छः, छः की चैन बनानी है। और यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पाँच छोड़ के छः में के ऊपर हमने डबल क्रोशिया बनाना है। पाँच छोड़ेंगे और छः की चैन है। और फिर आगे हमने तीन और डबल क्रोशिया बनाने हैं। बीच में हमने चार चार डबल क्रोशिया रखने हैं इसमें डिज़ाइन में, ये देख लीजिए। फिर एक दो तीन चार पाँच छः, छः की चैन लेके एक दो तीन चार पाँच और पाँच छोड़ के छः में के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे और चार फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे।
और फिर हमने अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः छः की चैन लेनी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच छोड़ के छः में के ऊपर डबल क्रोशिया बनाना है। तो लास्ट में भी हमारे चार डबल क्रोशिया आ जाएँगे। तो ये देखिए हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह दिखाई देगा। और इनको आप मल्टीप्लाई करोगे चार और पाँच को, चार और पाँच, क्योंकि यहाँ पाँच छोड़े हमने, चार और पाँच नौ नौ और चार तेरह तेरह और पाँच अठारह अठारह और चार बाईस बाईस और पाँच उनतीस, बाईस और पाँच सत्ताईस सत्ताईस और चार इकतीस। तो अब हमने क्या करना है, अपना दूसरा कलर ऐड करना है। आप दूसरा कलर चाहे यहाँ से लगा लीजिए, चाहे यहाँ से लगा लीजिए। यहाँ से लगा लूँगी मैं दूसरा कलर, चाहे आप यहीं से लगा लीजिए पहले, और तीन की चैन बना लीजिए। इसको गांठ लगा लीजिए और हमने चार के ऊपर चार डबल क्रोशिए डालने हैं। चार के ऊपर हमने चार डबल क्रोशिए डाल लिए। अब हमने एक, दो, तीन तीन की चैन बनानी है और यहाँ पे हमने बीच में जो यहाँ पाँच छोड़े थे, दो छोड़ के तीसरे के अंदर हमने सिंगल क्रोशिया डालना है अपना, ऐसे सिंगल क्रोशिया डालेंगे और इसको सिंगल बनाएँगे दो का एक, और फिर तीन की चैन बनाएँगे और डबल क्रोशिया करके और यहाँ पे चार के ऊपर फिर चार बनाने हैं। ये देख लीजिए। फिर हमने वही रिपीट करना है तीन की चैन और यहाँ पे एक, दो और तीसरे के अंदर सिंगल क्रोशिया डालेंगे और इसको दो का एक करेंगे, सिंगल बुनेंगे, तीन की चैन बनाएँगे और इसके चार के ऊपर चार डबल क्रोशिया।
तो लास्ट में आगे हम ये देखिए चार डबल क्रोशिया बना लिए और ये डिज़ाइन कुछ इस तरह दिखाई दे रहा है, ये देखिए। अब हमने यहाँ पे यहीं पे छोड़ देना है कलर और जो हमारा ये कलर है हमने इसको अब बुनना है। तो यहाँ पे हमारी तीन की चैन थी, तीसरी चैन के अंदर हमने क्रोशिया डालना है ऐसे और इस धागे को लेके यहाँ पे निकाल के और हमने तीन की चैन बनानी है। और अब हमने यहाँ चार के ऊपर चार बनानी है, तो यहाँ पे एक एक के ऊपर दो, तीन और चार, चार बनाए। अब हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, जो भी हम नीचे बना रहे थे वही रिपीट करना है। फिर आगे जाके इन चार के ऊपर चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये राउंड हमने ऐसे ही निकालना है, ये देखिए। और फिर चार डबल क्रोशिए, सॉरी छः डबल क्रोशिए, सॉरी छः की चैन और चार के ऊपर चार डबल क्रोशिए एक एक करके। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः की चैन बनाएंगे। फिर हमने लास्ट में एक के ऊपर एक डबल क्रोशिया। और अब यहाँ देख लीजिए जो हमारा ये हम बुन रहे थे, अभी यहाँ पे डबल क्रोशिया इसके अंदर करके डालेंगे हम जो ऐसे, और इसको हम खींच लेंगे। ये देखिए आ गया। तो सेम अब हमने ये वाला धागा लगा देना है यहाँ से और यहाँ पे तीन की चैन बना लेंगे। इनकी चैन बनाने के बाद अब हमने इन चारों में एक एक करके डबल क्रोशिया बना देना है। दो, तीन और एक, चार, चार बनाई, एक, दो, तीन, तीन की चैन बनाएंगे। अब हमने क्रोशिया ये देख लीजिए दोनों, अब इसके नीचे से डालना है, यहाँ से सिंगल क्रोशिया डालेंगे और इसके नीचे से डाल के ये जो वाइट वाला है इसको हम ऐसे खींच के और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे, और फिर एक, दो, तीन, तीन की चैन बना के डबल क्रोशिया लेंगे और यहाँ पे एक एक करके चारों बना देंगे। ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये इस तरफ आ रहा है, इसको इसी तरफ रखना है। और फिर हमने एक दो तीन, तीन की चैन बनाई और सिंगल क्रोशिया लिया, नीचे से इसके क्रोशिया डाला और इसके इस तरफ से यहाँ से डाला और इसके इस तरफ से डालना है क्रोशिया, और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बना देंगे और तीन की चैन लेके और डबल क्रोशिया करके फिर यहाँ पे एक एक के ऊपर डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक के ऊपर बना देंगे चार। देखिए फिर हमने तीन की चैन लेनी है और फिर अब अपने क्रोशिया को इसके नीचे से और इसके देखिए यहाँ से और इस तरफ से सिंगल क्रोशिया लेंगे। और तीन की चैन बनाएंगे और फिर वही चार के ऊपर चार डबल क्रोशिया डाल देंगे। तो यहाँ देख लीजिए ये डिज़ाइन कुछ इस तरह आ रहा है बन के, देख लीजिए। और मैं इस तरफ दिखाऊंगी आपको, सीधा हमारा डिज़ाइन इस तरफ से है। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये, ऐसे ही बन के रिपीट होता जाएगा ये, और इसी तरह आपने बनाना है। अब फिर हमने वही रिपीट करना है, इनके ऊपर चार के ऊपर चार हमने यहाँ से रिपीट करेंगे, चार के ऊपर हमने चार डबल क्रोशिया डालने एक एक करके, और फिर हमने छः की चैन डालनी है, फिर चार डबल क्रोशिया, फिर छः की चैन, ऐसे करके हम यहाँ आ जाएंगे। फिर हमने यहाँ के तीन की चैन बना के और जो ऐसा हमने यहाँ पे रिपीट किया है इसको वैसे उठा के सिंगल क्रोशिया के साथ बुन देंगे। तो ये हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह के लुक में आ जाएगा। तो बनाइए और चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए फ्रेंड्स। तो वीडियो देखने के लिए thank you.